सबी बाईयों को सुरेंदर संशनिवाल की तरफ से नमस्कार आज हम कैथल जिले में हैं और ये पसू दिखाएं आपको ये बैस अभी ब्याने वाड़ी है लगबग रस एक दिन में तो ये पसू के बारे में बताएं उससे पहले मैं करना चाहूंगा कि जो भी भाई हमारे साथ नए जुड़े हैं वो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइ करें ताकि जो भी हम नई वीडियो लेके आएं उसकी जानकर ये आपको मिले अभी ये सुनील भाई है ये बताएंगे पसू के बारे में कोण से ब्यात की है बाई साबैस कब दूसरी बार ब्याईगी दूसरी बार ब्याईगी कितने एक दिन है ब्याने के इसके दस दिन व कितना दूसरी ये गए बीको हम ठीक है बहुत ही बडिया बैस अभी कितने एक दिन में बैने वाणे गना अच्छा, एक लाग पिछेतर अजार रुपे, यह देगी बैंस है, बहुती बड़िया, छोटे सींग के बिलकुल, बिलकुल जैड बलैक बैंस है, और जो अडर की क्वालिटी है, थनों की क्वालिटी है, वो काफी बड़िया देगी, थनों का बैंस, यह देगी, दस दिन के बाद जब आएगी बैंस तो अडर बढ़िया बन जाएगा थनों का गैप काफी बढ़िया है और बिल्कुल चारो थन अलग अलग है और एक साइज के हैं चारो थन यह देखिए एक थोड़ी सी पूँच ज्यादा स्फेध है बैंस की बाकी बिल्कुल फिट है तो इस बार क् अब उमिद करते हो बाई सब कितना दूद निकाल देगी इसका उमिद 20 पलस की मान रहा है बीस तो पकाले अच्छ बीस की लोग दूद देने के उमिद है बाईगी यह कटडा भी सी बैसका है क्या हाँ यह पिछले वियां तका है इसका करके में जब फैस टाइम यह ठीक है इसका भी वेचने का विचार है क्या नहीं इसको निवेच दे ठीक है इसका इसका बाप कोण है पता हो आपको इसका बाप का नाम गतो नहीं पता अच्छ थेक है यह देखिए कटडा थोड़ा सारी लाई हो इसको थे क juste पैसकल बहुत पड़िया हैं का जटडे के काफ़ी गर्मी है अभी और गर्मी में hurricanes के कारण थोड़े दिल्ले दिखाई दे तेश्टीक यह दीखें जान काफी बड़िया तो बाइस आप इनको खाने पेने में क्या देते हो फ्या užम खाप खाने बिने में ऊचरा को खालै रिंगे यह तो विध्या को गोली दोपा की रिंगे वा लोगा पल थे दिया में गी तेल वा ला दिया ह। अच्छा गी नहीं दिया मैं देखने वड़े बाईयों को बताना चाहूंगा कि हमारे एरिये में 200 ग्राम गी एक दिन चोड़ के एक दिन जब लास्ट के 20 दिन ब्याने के रहें पसुके डिलीवरी से 20 दिन पहले शुरू कर देते हैं और वो काफी अच्छा रजल्ट रहता ह गी का कोई थणों के बिमारी हो पिछले ब्यात में या कोई और समस्या हो थोड़ी बहुत तो वो बिल्कुल ठीक हो जाती है तो देखने वाड़े बाईयों को मैं कहना चाहूंगा कि 200 ग्राम देशी गी डालडा बगेरा नहीं देशी गी जो गरका बना हुआ है वो 200 ग्रा तो जो भी बाईयों लेने का इचुक हो वो बाईयों से बात करें बैंस काफी अच्छी है वजन काफी बढ़िया है बैंस में सीन चोटा है वो सारी बाते मैंने आपको बता दी है तो जो भी बाईयों देख रहे हैं देश वी देश से हम सभी बाईयों का धन्यवाद करते ह सभी भाईयों को धन्यवाद सभी को नमस्कार सभी के बाईयों को अपना है झाल झाल